ठीक है, तो हमारे पास जो ये वायर है, इस वायर को हम क्या करेंगे, वायर पे हमने एक stress दिया, अब मुद्दा है कि जब इस वायर पे आप कोई stress दोगे, आप चाहते हो कि आपका फाइनल डेस्टिनेशन है, कि आपको इसो L प्लस, डेल्टा L प्लस, इसमाल L लेंथ इसे कर देना है, इसका मतलब कि सबसे पहले elongation zero था, है ना, आपने कोई stress नहीं दिया था उसको, लेकिन आपने कोई force नहीं लगाया था, लेकिन जब हलका सा force लगाओगे, तो corresponding strain प्रोड्यूस होगा, corresponding elongation प्रोड्यूस होगा, है ना, लेकिन आप थोड़ा सा और force लगाओगे, त इसका मतलब कि सेम elongation के लिए, next elongation के लिए, आपको force का amount बढ़ाना पड़ेगा, जैसे spring ले लीजिए, spring में जब आप मालीजे किसी को सुरू में दे दिये, चलो एक centimeter खीचो, हमने एक centimeter उसको खीच दिया, अब अगला task किसी भी person को दे दिया गया, चलो अगला एक centimeter तुम ख पड़ेगा, जादा लगाना पड़ेगा, इसका मतलब ये है कि force constant नहीं है, force क्या कर रहा है, vary कर रहा है, with elongation, जितना जादा elongate होती चली जाएगी, उसे stretch करना क्या होता चला जाएगा, difficult होता चला जाएगा, mathematical expression देखते हैं हम लोग, कि ये कैसे mathematics इसको support कर रही है, तो हम ल लिया, तो हम कहेंगे, कि जो young modulus है, y, ठीक है, जो y young modulus है, ये हम क्या कहेंगे, tensile stress ये tensile stress दे रहे हैं, है ना, tensile stress upon tensile strain सिगमा से दिखाते हैं, ये बासन में आ गया, इसका मतलब ये हुआ, कि ये हो गया force upon area, f upon a, और tensile strain कितना हो गया, हम किसी x की बात कर रहे हैं, कि किसी intermediate step में चले गए, कि x length हमने stretch किया है अभी, उस x के proportion में हम देखना चाते हैं, कि हमने force कितना apply कर रखा है, तो हम कहेंगे, जो strain produce कर रखा है, जो deformation है, x का किया है, लेकिन जो fractional deformation है, जिसे हम लोग strain कहते हैं, x upon original configuration, मतलब length, l हो गया, तो यहां से आप अब देखोगे, त तो y into x upon क्या हो गया, l हो गया, लेकिन ये f by a है, तो यहां से f कितना आता हुआ दिख गया, f जो है, ये multiply कर देंगे, तो that is y capital A upon l into x, इसका मतलब ये amount तो constant है, है ना, material जब तक change नहीं करेंगे, या temperature जब तक change नहीं करेंगे, उसका modulus of elasticity change नहीं होने वाला है, क्योंकि modulus of elasticity, step और size पे depend नहीं करता है, वो सिर्फ material पे depend करता है और उसके temperature पे depend करता है, इसका मतलब कि cross-sectional area भी नहीं change हो रही है, significant उसे change हो रही है, लेकिन वो ignorable है, उसे हम ignore कर सकते हैं, minor change है, original length तो y रहनी है, l रहनी है, मतलब ये सारे constraints, constant रहने हैं, ये parameter change नहीं हो रहा है, change का हो रहा है, elongation, अगर someone says कि आप f versus elongation graph कीचिए, देखिए, ये proof का part नहीं है, extra part है, इसको मिटा देंगे फिर, लेकिन आप अलग से note कर लीजिएगा, तो हम करेंगे force versus elongation, अगर हम graph कीचें, तो straight line होगा, passing through the origin होगा, जो इसका slope होगा, वो क्या बताएगा, y equals to mx type का ह है, तो ये जो bracket है, ये slope को बता रही है, y into a upon capital L, ठीक है, ये slope हो गया, और ये slope constant रहेगा, change नहीं होगा, जब भी हम within elastic limit बात कर रहे हैं, ये बासन में आ गया है, ठीक है, इसका मतलब force directly proportional to displacement है, force linearly increase कर रहा है, straight line graph है न, linearly increase कर रहा है, with extension, extension, extension के साथ ये क्या कर रहा है, linearly increase कर रहा है, इससे ये तय होता है, कि force constant नहीं रहने वाला है, तो हम work कैसे निकाले हमें, work निकालना है, तो हमने का चलो, ये equation number one हो गया, work निकालते हैं, तो हम रोग जानते हैं, जब भी work निकालते हैं, और variable force को हमें deal करना होता है, उस समय हम integration का साहरा लेना होता है, क्या लेंगे, integration का साहरा लेंगे, इसका मतलब कि हम कहेंगे stored energy जो होगी, जो हम work करेंगे, है ना, किस force के against work कर रहे हैं हम लोग, हम लोग work कर रहे हैं, elastic force के against, elastic force के against work कर रहे हैं, और elastic force हमारे energy का care करता है, वो non mechanical energy में convert नहीं करता है, इसका मतलब वो wire के अंदर energy जो हमने उसको दी है वो store हो जाएगी है ना इसका मतलब जितना हम work करेंगे वो as a work as a energy store हो जाएगा stretched wire में इसका मतलब कि अगर हम potential energy की बात करें यू की बात करें तो that is work done ठीक है work done against the against the elastic force क्या हो जाएगा elastic force elastic force जो उपर equation number one में दिख रहा है है ना within the elastic limit अब हम लोग जानते हैं लेकिन ये work force into displacement नहीं लगा सकते हैं क्यों क्योंकि वो तब लगाते हैं जब force constant होता है लेकिन यहां force क्या कर रहा है हर displacement के लिए हर छोटे displacement के लिए बदल जा रहा है requirement जादा हो जा रही है तो यहां integration का सहारा लेते हैं ठीक है तो हम कहेंगे कि चलो पहले छोटा सा work देखेंगे और छोटे से work को हम कहेंगे integrate कर लेंगे छोटे छोटे work को integrate कर लेंगे और कहां से हम कहें कि जब elongation 0 था अब से हमने काम करना start किया था और कब तक elongation कब तक काम करते रहे जब तक x small l के equal ना हो जाए इसका मतलब यह हुआ ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि इस work को तो बड़े अराम से निकला जा सकता है कैसे हम dw जानते force into displacement होता है that means this is u equals to 0 से l that is called the lower limit and that is called the upper limit कहां तक हमें जाना है और dw force into क्या हो गया small displacement है ना infinitesimal displacement कहते हैं जिसमें हम force को constant मान सकते हैं अब यहां force into displacement लिख दिए क्योंकि बहुत छोटा displacement लिए जहां force क्या कर रहा है बैरी नहीं कर रहा है उस region में dx के लिए छोटे small region में वह बैरी नहीं कर रहा है है ना यह बस समया गया ना तो हम लोग कहेंगे force के value place कर देते हैं from equation 1 तो that is called that is equals to क्या हो जाएगा y a upon capital L x dx हो गया अब आप क्या common कर लोगे जो constants है जो x के साथ बहरी नहीं कर रहे हैं तो y a upon L बाहर आ गया और यह क्या हो गया x into dx हो गया और अभी आप integration नहीं पढ़े हो जब भी x की power n का integration करते हैं math में है ना power n है तो इसको लिखते है x की power n plus 1 upon n plus 1 लिखते हैं इसका मतलब plus ही होता है उन चीजों पर हम नहीं जाते हैं हम लोग कहेंगे definite integral है constant का कोई value नहीं आप तो यहां क्या कर देंगे x की power कितना दिख रही है 1 दिख रही है तो 1 plus 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा ओ जितना power में उपर आएगा उतना क्या आजाएगा नीचे आजाएगा तो हम कहेंगे यह हो गया x square upon 2 अब limit डाल देंगे upper limit और lower limit अब पहले upper limit place करते हैं और then किसकी बारी आती है lower limit की तो आप अंदर रखोगे L square upon 2 और minus 0 square upon 2 तो जीरो ही हो जाएगा ले देके क्या आगया 1 upon 2 y into a upon l l square that is the basic ingredient for जो तीन derivation हमने बताये थे वो करना है तो यह इसका basic ingredient है अब इसी से वो सारी चीज़े क्या करेंगे हम prepare कर लेंगे उनमें से कोई एक दिया जाएगा तो यहीं से रास्ता हम चूज कर लेंगे कि हमें किदर जाना है यह बास संजा जाना तो इतना note करिए पहले तो देखिए अब इस formula से यह energy क्या है energy stored in stretched wire हो गया अब इसको हम लोग अगर देखे तो हमारे देखने का नजरिया बदल जाएगा तो हम कहेंगे यू इक्वल्स टू इसको सही से लिख ले हाफ ठीक है और क्या हो जाएगा आपका यंग लास वाइ इंटो हम स्ट्रेंट का स्कोार लिखना चाहते हैं लेकिन ल स्कोइर तो है अब लिख लेकिन कैपिटल ल नहीं है तो ल क्या कर लिए हम मैर्टिप्लाइ कर लिए और और डिवाइड कर दिये तो एक पहले से था यह बास उन्याइक नहीं आई इसका मतलब यह L square तो पहले से था लीचे एक L M manage हो गया तो यह हो गया strain का square है ना और एक cross sectional area है तो अब यह बताईए कि कोई भी अगर wire है और उसकी cross sectional area दी गई है है ना और into length कर दिया तो यह इसका volume कहा जाता है क्या कहा जाता है volume इसका मतलब इस formula इस मैंने जयाएजे half into young modulus young's modulus ठीक है यही लिख देरे modulus है that is the total energy stored हो गई है that is total energy stored in given volume यह volume हो गया ठीक है तो एक derivation यह proof करने के लिए आता है उसका काम हम लोग वहाँ से उठा के कर देंगे otherwise हमें energy density कही जाती है energy density का मतलब होता है energy stored in per unit volume है ना अब the whole wire इसका मतलब इस volume से हम डिवाइट करते हैं तो हम कहेंगे energy density u क्या होती है energy stored in per unit volume of the stressed wire तो हम कहेंगे energy u upon क्या हो जाएगा volume हो जाएगा इसका मतलब volume हो जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि that could be return as a यह volume नीचे आ गया तो क्या लिखेंगे half into young's modulus young's modulus और into strain का क्या हो जाएगा square हो जाएगा ठीक है एक यह derivation आ गया energy density दूसरा derivation है ना अब तीसरा और आखरी जो टीसरे form में कैसे पूछा जाता है half stress into strain पूछा जाता है क्या कहा जाता है half stress into strain तो वह बहुता सिंपल है हम लोग जानते हैं ठीक है जो young modulus होता है since young modulus why जो है वो क्या होता है stress upon क्या होता है strain होता है तो young modulus को replace कर दिया जाए stress upon strain लिखके अपने आप वो चीज़े आ जाएंगी तो that is energy density small u equals to young modulus हम replace कर दिये stress ओवर strain और इधा क्या था strain का square था इसका मतलब एक strain कर जाएगा और क्या आ गया energy density आ गई हाफ stress into strain आ गया है ना तो इन तीनों में कुछ भी पूछा जाए हम लोग स्टार्ट जैसे की हैं वैसे ही करेंगे लेकिन यहां के बाद कैसे करना है वो manage कर लेंगे हम ठीक है अगर cgs unit की बात करें तो cgs newton के corresponding force को dyn में major करते हैं और meter की जगा पे centimeter use करते हैं तो centi meter की power minus 2 हो जाएगा यह cgs unit हो गई है ना modulus of elasticity का और यह क्या हो गया same unit और dimension की बात करें तो newton मतलब force है जिसका dimension होता है mlt की power minus 2 और meter की power minus 2 है तो L की power क्या हो गया minus 2 तो अब बताव पूरा अगर लिखें तो L की power तो यहां 1 है तो 1 और minus 2 कितना हो जाएगा minus 1 हो जाएगा तो यह लिख देंगे इसका तो इसे हटा देंगे तो यह हो गया क्या modulus आप जो भी elasticity है उसका dimension हो गया जो के हमने माना था ना dimension हो गया इसका यह बास सम्झाया ना modulus of elasticity का dimension हो गया तो यह note कर लेंगे यह कई बार एक मास का आ जाता है ठीक अब बात करेंगे यह तो हो गया बल्क माडूलस से रिलेटेड जो बल्क माडूलस का reciprocal होता है उसी को compressibility कहते हैं है ना जो solids होते हैं दे आर लेस compressible वो compressible नहीं होता है जैसे लेकिन जो हमारी gas है वो highly compressible होती है उन्हें ज्यादा compress कर जैसे बलून में अगर हम लोग air fill up कर लें तो हम compress कर सकते हैं liquid fill up कर लें compress करेंगे लेकिन ज्यादा stress लगाना पड़ेगा वो उससे ज्यादा compressibility चाहिए है ना और अगर उसमें कोई इटा पत्थर भर दें तो कर चुके compress हैना इसका मतलब compress करेंगे लेकिन हमें ज्यादा stress लगाना पड़ेगा इसका क्या मतलब है कि जो compressibility है solids की सबसे ज्यादा होती है और जो reciprocal reciprocal of bulk modulus यह ध्यान रहे कि दिनोटेट बाई कप्पा कहते है ना कप्पा तो कप्पा इकोस टू वान अपान बॉल्क मॉडूल से एक सिंबल है रोमन सिंबल है इंडिया में थोई नहीं कि ABCD बस दिखाई दे ठीक है कप्पा कहते है थोड़ा सा खिच दिया गया है इस्टाइलिस्ट हम लोग लिए को को अगर लोगया तो इसको कर देंगे तो डेल्टा वी उपर जाएगा तो वार माइन वाला है तो माइन अगा प्रेसर को यह हो जाएगा और डेल्टा वी ऑपर चला गया ठीक है और नीचे हो गया डेलेट अब दी कैलकुलस वाले मैंत में कई बार इस्तेमाल करना पड़ता है वन बाई भी लिफरेंशियल चेंजी इंबॉल्ययूं डिफरेंशियल चेंजीन प्रेसर डीवीकाइट डीवाई त्टीवलश दीप आप इसे रिस पड़लन को तो कंई बार वो खर आपके मैस के लिए तरफ इतना यूस करूंस करना ज्यादब ऊहले जाएंगे वह कंप्रीu कि अपरोच करेंगे तो उसकी पढ़ने लगती है पिर प्रॉट नो